हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए जो आपका capf paper 2 की जो आपकी क्लासेस चल रही हैं वहाँ पर आज हम एक नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये topic as it is direct essay argument report point of view से उतना रेलिवेंट नहीं है, लेकिन अगर आप देखेंगे एक पर्सपेक्टिव वाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और अदर डायमेंशन से भी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप रिसेंटली देखें आपके 2022 के पेपर में तो वहाँ पे भी आपको प्राइस राइज से रिलेटेड आया, तो वहाँ पे भी एक कंपोनेंट ये था। तो उस बेसिस पर अगर आप देखें तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और Indian Economy की अगर आप कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग चाहते हैं तो उस बेसिस पे भी ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो बेसिकली टुडे, uh, जो हम आज टॉपिक देखने जा रहे हैं वो बेसिकली है that is the impact of, impact of crude oil prices, crude oil prices on Indian economy, Indian economy. तो इस टॉपिक को आज हम काफ़ी comprehensively to the point crisp manner में, लेकिन जितनी भी बातें करेंगे काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेनेटरी रख के इसको हम डिस्कस करेंगे। वाई? बिकॉज अगर हम देखें इसके हम बेसिकली तीन पर्सपेक्टिव में बात करेंगे, ट्रेड डेफिसिट के पर्सपेक्टिव में, बजटरी डेफिसिट के पर्सपेक्टिव में, या फिर अगर हम बात करें तो इन्फ्लेशन के पर्सपेक्टिव से ही बात करेंगे। जब हम इन्फ्लेशन को देखते हैं, डिमांड, अ, डिमांड पुल हो या फिर, अ, कॉस्ट पुश हो, दोनों ही पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बिकॉज जब हम रेमेडीज़ की बात करते हैं तो जब रेमेडीज़ में हम देखते हैं तो जैसा कि आपको पता हो क्रूड ऑयल के प्राइसेस हम डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक है, और हम काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट पे डिपेंडेंट होते हैं जब हम क्रूड ऑयल की बात करते हैं तो। तो जब हम इंपोर्ट पे डिपेंडेंट होते हैं, क्रूड ऑयल के प्राइसेस हमारे अकॉर्डिंग नहीं होती है, तो काफ़ी ज़्यादा इसका हमें लार्ज इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है। तो उस बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम इसके पूरे कंप्लीट पर्सपेक्टिव से देख लेंगे, कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो हम आज बात करेंगे impact of crude oil prices on Indian economy. तो इसे हम समझने के लिए पहले हम एक पर्सपेक्टिव, एक एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझने की कोशिश करेंगे ताकि आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिल पाए। मान लेते हैं अगर हम बात कर रहे हैं आज क्रूड ऑयल की, तो हम एक एस्टिमेट प्राइस ले लेते हैं कि पर बैरल जो है वो हंड्रेड डॉलर्स, हंड्रेड डॉलर्स आपका पर बैरल आपकी प्राइस है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि आपकी जो प्राइस है वो क्या हो गई है, रिड्यूस हो गई है, कितने, फिफ्टी डॉलर्स मान लेते हैं रिड्यूस हो गई, तो फिफ्टी डॉलर्स पर बैरल ये आपकी प्राइस रिड्यूस हो गई है। मैं दोनों पर्सपेक्टिव में बात कर लूँगा, राइस और रिड्यूस दोनों केसेस में, ताकि आपको कंप्लीट आइडिया मिल जाए। इसके पीडीएफ्स के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम पर जाना है और टेलीग्राम पे जाके सर्च करने की ज़रूरत है एस डिफेंस, ठीक है। आप एस डिफेंस सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर आपको पीडीएफ्स और ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी प्रकार की डाउट होती है टॉपिक से रिलेटेड या प्रिपरेशन से रिलेटेड, आप हमें पूछ सकते हैं। Comment section is always open, but अगर आप वन टू वन इंट्रैक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram आईडी है हमारी Incredible Abhishek 10, ठीक है, तो वहाँ पर आप पूछ सकते हैं।
अगर मैं बात करता हूँ Crude Oil Prices की, तो मैंने अभी आपको कहा कि Crude Oil के लिए आपको पता होगा कि हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं, तो अगर इसकी प्राइस रिड्यूस हो जा रही है तो हमारी जो इंपोर्ट है, इंपोर्ट है यानी द वैल्यू ऑफ इंपोर्ट क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। कहने का मतलब है अगर हम फॉर एग्जांपल एक लाख डॉलर एक लेट से एस्टिमेट लेते हैं, एक लाख डॉलर की हम अगर इंपोर्ट करते थे तो वो हाफ हो जाएगी, यानी फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगी। तो हम जो है वो फिफ्टी थाउजेंड सेव कर पाएँगे, फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स। तो हम कह सकते हैं कि जब इंपोर्ट की वैल्यू क्या होगी, इंपोर्ट की वैल्यू कम हो जाएगी, इसका मतलब कि हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। हमारी जो ट्रेड डेफिसिट है दैट विल रिड्यूस. कैसे आपको पता होगा, ट्रेड डेफिसिट आपको पता होगा कि when we are exporting and importing things, हम कुछ इंपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं किसी भी कंट्री के साथ, तो अगर हम मान लेते हैं कि एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं और इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं तो हमारी ट्रेड डेफिसिट होती है। अगर हम इसमें इंपोर्ट की वैल्यू कम हो जाती है तो हमारे ट्रेड डेफिसिट में आपको कमी देखने के लिए मिलेगी। सेम मैनर में अगर हमारा इंपोर्ट जो है वो कम हो रहा है, इसका मतलब है कि जो हमारा आउटफ्लो है, किसका आउटफ्लो ऑफ फॉरेक्स, यानी जो फॉरेन एक्सचेंज है उसकी आउटफ्लो भी कम होगी। क्यों? क्योंकि जब हम Crude Oil या कोई भी चीज़ इंपोर्ट करते हैं तो हम डॉलर्स में पेमेंट करते हैं। जब हम यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ही उसका पेमेंट करना पड़ रहा है, यानी हम फिफ्टी परसेंट क्या कर पा रहे हैं, सेव कर पा रहे हैं। तो इस मैनर में अगर आप देखें तो जो आउटफ्लो ऑफ फॉरेक्स है यानी फॉरेन एक्सचेंज है वो कम होता हुआ दिखेगा। इससे क्या होगा, हमारे पास जो फॉरेक्स रिजर्व है वो बढ़ेगा, यानी कि जो फॉरेक्स रिजर्व है वो हमारा बढ़ेगा, ठीक है, फॉरेक्स रिजर्व हमारा ज़्यादा होगा। And then second thing is that जब फॉरेक्स का डिमांड यानी फॉरेन एक्सचेंज जो है या रुपीज़ जो है उनकी डिमांड कम होगी तो जो हमारी रुपी है उसकी डेप्रीशिएशन नहीं होगी, ठीक है। आपको पता होगा कि व्हेन फॉरेन यानी डॉलर्स जब ज़्यादा डिमांड में होते हैं तो रुपीज़ क्या होती है, डेप्रीशिएट करती है। तो यहाँ पर क्या होगा, रुपीज़ का डेप्रीशिएशन नहीं होगा, ठीक है, और फॉरेक्स रिजर्व हमारी बढ़ेगी। तो अगर हम इस पूरे पर्सपेक्टिव को देखें, इस पूरे पर्सपेक्टिव को देखें तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो क्या होगा, इम्प्रूव होगा, ठीक है, हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो इम्प्रूव होगा। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि जब हमारे प्राइसेस कम हो रही हैं तो हमारा जो इंपोर्ट है, इंपोर्ट की जो वैल्यू है वो क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी। इसके कारण हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो कम होगा, आउटफ्लो ऑफ फॉरेक्स भी कम होगा और फॉरेक्स रिजर्व हमारा बढ़ जाएगा। तो इससे हमारा बीओपी यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होगा, इंप्रूव होगा। अगर हम दूसरे पर्सपेक्टिव में देखें तो हम ये देख सकते हैं कि अगर मान लेते हैं कि प्राइसेस कम हो गई हैं Crude Oil की, यानी हम फिफ्टी परसेंट सेव कर पा रहे हैं, तो हमारा जो टैक्स रेवेन्यू है, जो हमें टैक्स रेवेन्यू मिलता है यानी गवर्नमेंट को जो टैक्स रेवेन्यू मिलता है वो बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि हम देख सकते हैं कि जो एक्साइज लगते हैं, basically the excise that is being there in petroleum, वो क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। एक्साइज अब ज़्यादा होगा तो टैक्स रेवेन्यू बढ़ जाएगा और जो सब्सिडीज़ बेसिकली पेट्रोलियम में दी जाती है, अगर प्राइस कम हो चुकी हैं तो सब्सिडीज़ जो दी जाती हैं पेट्रोलियम में, उन सब्सिडीज़ को क्या किया जा सकता है, कम किया जा सकता है। तो सब्सिडीज़ को क्या किया जा सकता है, कम किया जा सकता है और जो पेट्रोलियम पे एक्साइज लगता है उसे बढ़ाया जा सकता है। तो इससे बेनिफिट क्या मिलना है, इससे जो हमारा बजटरी डेफिसिट है, द बजटरी डेफिसिट जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो बजटरी डेफिसिट हमें इम्प्रूव होता हुआ नज़र आएगा, ठीक है। एक तरफ हमारे सामने अगर आप देखें तो ट्रेड डेफिसिट हमारी कम होगी, सॉरी यहाँ पर इम्प्रूव होगा, दैट मीन्स ये बजटरी डेफिसिट कम होगी, ठीक है। एक तरफ ट्रेड डेफिसिट भी कम होगा, दूसरी तरफ हमारा जो बजटरी डेफिसिट है वो भी हमें कम होगा। क्यों? क्योंकि टैक्स रेवेन्यू क्या है, बढ़ चुका है, सरकार के पास ज़्यादा पैसे हैं, गवर्नमेंट के पास ज़्यादा पैसे हैं, क्योंकि एक्साइज ज़्यादा है, उन्हें सब्सिडीज़ कम देनी पड़ रही है, तो सरप्लस ऑफ मनी तो उसे वो डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि जब गवर्नमेंट के पास पैसे होते हैं तो दो बेसिकली होती है, एक होती है एसेंशियल एसेंशियल एक्सपेंडिचर, दूसरी होती है डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर। एसेंशियल एक्सपेंडिचर कभी भी कोई भी गवर्नमेंट कर्ब नहीं करना चाहती, लेकिन जब हम शॉर्ट करने की बात करते हैं तो हम डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर से कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। तो अगर हमारे पास सरप्लस ऑफ मनी है तो we can use that money in developmental expenditure, तो डेवलपमेंट पे फिर इस एक्सपेंडिचर को हम यूज़ कर सकते हैं। एंड तो थर्ड पर्सपेक्टिव अगर हम देखें तो वो पर्सपेक्टिव आ जाता है हमारा इन्फ्लेशन का पर्सपेक्टिव। अगर आपको पता होगा कि क्रूड ऑयल पे बहुत हद तक प्राइजेस जो हैं वो डिटरमाइंड रहती हैं, तो उसके बेसिस पे अगर हम देखें तो क्रूड ऑयल की प्राइसेस अगर कम हुई तो हमें देखने के लिए ये मिल सकता है कि जो इन्फ्लेशन रेट है वो क्या होगा, कम होगा। जैसे ही हमारा इन्फ्लेशन रेट कम होगा, यानी मनी सप्लाई, इन्फ्लेशन रेट कम बेसिकली सिंपल सा है, मनी सप्लाई कम है, तो हम क्या कर सकते हैं, यानी आरबीआई बेसिकली क्या कर सकते हैं, रेपो रेट को कम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इन्फ्लेशन रेट ज़्यादा होगा, अगर इन्फ्लेशन रेट ज़्यादा है तो हम रेपो रेट को बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि कर्व करना होता है हमें। तो हम रेपो रेट को, अगर इन्फ्लेशन रेट कम है तो हम रेपो रेट को कम कर सकते हैं। रेपो रेट कम करने से बेनिफिट क्या मिलता है? रेपो रेट कम करने से जो अदर इंटरेस्ट है, क्योंकि इसे प्राइमरी इंटरेस्ट रेट के रूप में देखा जाता है, तो अदर जो इंटरेस्ट रेट्स हैं, other interest rates in economy, जो अदर इंटरेस्ट रेट है वो आपको क्या होगा, कम होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। और अदर इंटरेस्ट रेट जो है वो कम होने से क्या हमें बेनिफिट मिलेगा, बेसिकली इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएंगी, इन्वेस्टमेंट हमारा बढ़ जाएगा, इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो हमारा बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट रेट कम होने से फर्म्स जो बेसिकली लोन्स लेते हैं उन्हें बेनिफिट मिलेगा, वो इजीली ले सकते हैं। इससे बेनिफिट क्या मिलना है, अगर इंटरेस्ट रेट कम हो रही है, फर्म्स ज़्यादा लोन ले पा रही हैं और उनकी इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, तो इससे बेनिफिट ये है कि जो प्रॉफिट है, The profit of what? Profit of corporates. Corporate की जो प्रॉफिट है वो हमें इंक्रीज होता हुआ नज़र आएगा। कॉर्पोरेट की प्रॉफिट सिंपल सी बात है, अगर लोन इंटरेस्ट रेट कम है तो वो ज़्यादा पैसे ले पाएंगे और उनको रीपे भी कम करना पड़ेगा, और सेकंड में कि वो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर पाएंगे। जब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करेंगे तो प्रॉफिट्स भी ऑटोमेटिकली बढ़ेंगी, और जब प्रॉफिट बढ़ते हैं तो डेफिनेटली जो हम शेयर प्राइजेस की बात करते हैं, शेयर प्राइजेस, क्योंकि प्रॉफिट्स बढ़ रही हैं तो शेयर प्राइसेस बढ़ेंगी। इससे क्या होगा, जो स्टॉक एक्सचेंज में आप इंडिसेस देखते हैं वो, यानी जो कहते हैं कि शेयर बाज़ार बढ़ रहा है, वो आपको देखने के लिए मिलेगा। और जब इस प्रकार का सिनेरियो होता है तो इससे जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट वो किसी भी कंट्री में बढ़ती है, तो इंडिया में भी आपको फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि कॉर्पोरेट्स को बेनिफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। प्रॉफिट होंगे तो उनके शेयर प्राइसेस बढ़ेंगी, स्टॉक एक्सचेंज में इंडिसेस जो हैं वो आगे आएंगी, मतलब हाई होंगी, उस कारण से फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमें ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगी। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो Crude ऑयल पे कितनी कुछ डिपेंडेंट है, अगर आप समझने की कोशिश करें। Crude ऑयल कम होती है तो Crude ऑयल के प्राइसेस कम हो रही है तो ट्रेड डेफिसिट कम हो जाएगा, बजटरी डेफिसिट कम होगा, गवर्नमेंट के पास ज़्यादा पैसा है स्पेंड करने के लिए डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर पे, हमारी ट्रेड डेफिसिट कम होगी। सेकंड अगर हम देखें तो इन्फ्लेशन कम होगा, साथ साथ जो है कॉर्पोरेट्स को फ़ायदा होगा, तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी कंट्री में आती हुई आपको नज़र आएगी। लेकिन अगर वहीं हम देखते हैं, इसको हम आ, उल्टे पर्सपेक्टिव में देखते हैं कि अगर प्राइजेस बढ़ जाती हैं, यहाँ पर अगर हंड्रेड के जगह पे वन फिफ्टी डॉलर्स डॉलर्स पर बैरल अगर हो जाए तो ये क्या होगा? तो आपको सिंपल सी बात है, इंपोर्ट बिल जो है वो हमारा बढ़ जाएगा, यानी इंपोर्ट जो हम जो हमारी इंपोर्ट बिल आ रही है वो बढ़ जाएंगी। तो उस कारण से क्या होगा, हमारा ट्रेड डेफिसिट और भी ज़्यादा क्या होगा, बढ़ जाएगा, और साथ साथ जो फॉरेक्स है वो हमारा लगातार क्या होगा, श्रिंक होता हुआ हमें नज़र आएगा। यानी जो हमारा फॉरेक्स है, फॉरेक्स रिजर्व, वो हमें लगातार श्रिंक होगा क्योंकि हमें ज़्यादा पेमेंट करनी पड़ेगी, और साथ साथ रुपीज़ का भी डिप्रिशिएशन देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें तो टैक्स रेवेन्यू सरकार की कम हो जाएगी, क्योंकि इस फिर सरकार को, गवर्नमेंट को बेसिकली जो है क्रूड, बेसिकली Crude ऑयल पे आपका फ्यूल प्राइसेस डिटरमाइन होती है, तो फ्यूल प्राइसेस को स्टेबलाइज रखने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा सब्सिडीज़ देने की ज़रूरत पड़ेगी, तो उस कारण से उनकी टैक्स रेवेन्यू क्या होगी, कम होगी, तो उस कारण से फिर वो डेवलपमेंट पे एक्सपेंडिचर नहीं कर पाएंगे। साथ साथ इन्फ्लेशन रेट हमें बढ़ता हुआ नज़र आएगा, जिस कारण से रेपो रेट को और भी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट से फिर जो मनी है उसे सक करने की ज़रूरत है। एंड then interest rate भी हमें हाई होती हुई नज़र आएंगी, फर्म्स को ईजीली लोन्स नहीं मिलेंगे अपने टर्म्स पे, and then the profit will be declining, profit जो है कॉर्पोरेट के अपने आप कम होंगे, प्रॉफिट कम होगी तो शेयर प्राइजेज रिड्यूस होंगी, स्टॉक एक्सचेंज नीचे जाएगा, और साथ साथ फॉरेन इन्वेस्टमेंट में भी हमें कमी आती हुई नज़र आएगी। तो आप समझ पा रहे हैं कि ये Crude ऑयल के प्राइसेस पे Indian Economy के कितने सारे पिलर्स जो हैं वो डिटरमाइन करते हैं। तो इस बात को आपको समझने की ज़रूरत है कि impact of crude oil prices on Indian economy is very vital. ठीक है, तो बहुत ही आपको डाइवर्स पर्सपेक्टिव में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो I hope जो मैं आपको समझाना चाहता था इस टॉपिक में वो आपको क्लैरिटी ऑफ थॉट मिली होगी। इसी प्रकार के लगातार आपको करंट इश्यूज से रिलेटेड टॉपिक्स से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहेगा, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and have a nice day.